अगर आपको ज़्यादा मार्क्स लेना है ना, थोड़ा स्मार्ट खेलना पड़ेगा, और स्मार्ट खेल है ये, जो भी मार्क्स आपको चाहिए ना आराम से मार्क ला सकते हो ये मिस्टेक्स को कंट्रोल करके। अब बात करते हैं कि ये मिस्टेक का सॉल्यूशन क्या है, क्योंकि यहाँ तक अगर आपको वीडियो देख लियो तो सरप्राइज भी आप लोग को मिल जाएगा। Mistakes to avoid in compartment exam 2022। दोस्तों ये वीडियो को पूरा एंड तक देखना बनता है, क्योंकि अभी लास्ट मोमेंट में बहुत इंपॉर्टेंट होता है मिस्टेक्स को Avoid करना। जितना ज़्यादा आप सही चीज़ करेंगे वो बहुत अच्छी बात है, बट उससे ज़्यादा अच्छी बात ये होगी कि अगर आप कुछ गलतियों को जिस वजह से आपका कंपार्टमेंट आया है उसको Avoid कर लें, उसको आप सुधार के एकदम साइड कर लें, तब आप अच्छे से ज़्यादा मार्क्स सिक्योर कर सकते हैं। मिस्टेक नंबर वन की बात करते हैं। आपको 15 मिनट्स रीडिंग टाइम दिया जाएगा। काफ़ी बच्चे रीडिंग टाइम को यूटिलाइज नहीं करते हैं। जो 15 मिनट्स रीडिंग टाइम दिया जाएगा गाइस, उसको ज़रूर से यूटिलाइज कीजिए। Don't waste that 15 minutes, that is the mistake number one. जो 15 मिनट आपको मिल रहा है, मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताना कि आज तक जो आप सैकड़ों एग्जाम दे चुके हो, बोर्ड के जो आप स्पेसिफिक पेपर दे चुके हो, उससे पहले प्री बोर्ड वगैरह भी दिए होंगे, उन 15 मिनट को कैसे यूज़ किए? This is my question number one. आप कमेंट में मुझे बताना। तो मैं जानना चाहता हूं कि 15 मिनट को आप कैसे यूज़ कर सकते हो। काफ़ी बच्चे बोलेंगे कि सर हम इधर उधर देखते हैं, हम पेपर पलटते हैं, हम ऐसे देखते रहते हैं, कुछ समझ आता है, सोचते हैं, ऐसा करते हैं, टाइम निकल जाता है। टीचर जैसे ही बोलता है कि शुरू करो अभी पेपर लिखना, तो उस टाइम पे आप चूज करते हैं कि कौन सा क्वेश्चन से लिखना शुरू करें, चलो यस से करते हैं, तब आप लिखना शुरू करते हैं। But that is the major mistake. अब बात करते हैं कि ये मिस्टेक का सॉल्यूशन क्या है, क्योंकि मैं बस आपको मिस्टेक बता के नहीं छोड़ूंगा, उसका सॉल्यूशन भी दे के जाऊंगा। तो सबसे पहला जो मिस्टेक था 15 मिनट को वेस्ट करने का, इसको यूटिलाइज कैसे करेंगे? सबसे आसान तरीका है कि आप सोच लो कि शुरू कहाँ से करोगे क्वेश्चन पेपर को। काफ़ी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि हम पेपर को पीछे से शुरू करते हैं जहाँ से ज़्यादा मार्क्स होता है। काफ़ी लोग बोलते हैं कि पेपर को हम शुरू से करेंगे जहाँ से कम मार्क्स वाला होता है, 2 मार्क्स करेंगे, फिर 3 मार्क्स करेंगे, फिर 4 मार्क्स करेंगे, ऐसे करके जाएंगे। तो टेक्निक यहाँ पे ये है कि आप इजी क्वेश्चन से शुरू करो, क्योंकि डिफिकल्ट क्वेश्चन से शुरू करोगे those are time killers, वो आपके टाइम को खा जाएंगे और टाइम को आपको खाने नहीं देना है, आपको टाइम को बचा बचा के एकदम अच्छे तरीके से यूटिलाइज करना है, ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन करना है। तो ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन का फॉर्मूला ये होगा कि आप हमेशा कोशिश करो कि इजी क्वेश्चन से शुरू करो। अब इजी क्वेश्चन चूज करने का टाइम है वो 15 मिनट, जो शुरू के 15 मिनट होंगे वहां पे आप चूज कर लोगे कि ये क्वेश्चन मुझे हाँ इजी लग रहा है, मुझे समझ आ रहा है कि ये कौन से चैप्टर से है, एक आध फॉर्मूला मुझे पता है इसका, शायद मैं अगर डाल दूं तो ये क्वेश्चन मैं बना सकता हूँ। That is the technique guys. तो उस इजी क्वेश्चन से आप शुरू करना। I hope ये टेक्निक आपको समझ आ गया होगा। उस 15 मिनट में और क्या कर सकते हैं, काफ़ी सारे ऑप्शनल क्वेश्चंस दिए होते हैं। एक क्वेश्चन में दो ऑप्शन मिलता है, इधर डू दिस क्वेश्चन और दिस क्वेश्चन। वो सारे क्वेश्चन को देख लेने की कौन सा क्वेश्चन में आपको कौन सा ऑप्शन चूज करना है। मे बी एक क्वेश्चन में आपको पहला वाला ऑप्शन चूज करना होगा, दूसरे क्वेश्चन में आपको दूसरा वाला ऑप्शन चूज करना होगा। तो वो सारे क्वेश्चन डिसाइड कब करोगे? सॉल्व करते टाइम डिसाइड करोगे, टाइम अगेन किल हो जाएगा। टाइम को किल नहीं करना है, डोंट किल योर टाइम. तो टाइम को अगर किल नहीं करना है तो क्या कर सकते हैं जनाब, आप उस 15 मिनट में ही चूज कर सकते हैं कि कौन से क्वेश्चन को करना है, ऑप्शन चूज करो। तो क्या ये आप किए हो? मेरा दूसरा क्वेश्चन आज के इस वीडियो का ये है कि क्या आप चूज किए हो आज तक कि आप कौन सा क्वेश्चन चूज करने वाले हो ऑप्शनल वाला उस 15 मिनट में? आप मुझे बताना, क्या आप अपने टाइम को किल करते हुए वो कमेंट में बताना, सारे क्वेश्चन आप नोट करते रहना, क्योंकि इसी के रिलेटेड सरप्राइज है जो कि मैं इस वीडियो में आगे दूंगा। क्योंकि यहाँ तक अगर आपको वीडियो देख लियो तो सरप्राइज भी आप लोग को मिल जाएगा। क्या वो सरप्राइज है आप सभी के लिए, मैं बिल्कुल बहुत जल्दी बताना चाहता हूँ। तो पता चल गया, दो चीज़ों के बारे में हमने बात कर लिया कि 15 मिनट में आप क्वेश्चन पेपर को पढ़ो, कौन से क्वेश्चन से शुरू करोगे आप डिसाइड करो। दूसरा चीज़ यह है कि ऑप्शनल जो होता है उसको सिलेक्ट कर दो। तीसरा टिप है, ये भी उसी 15 मिनट में कर सकते हो। आप लोग बोलोगे सर कितना कुछ कर लेंगे 15 मिनट में। मैं बोल रहा हूं गाइस 15 मिनट में आप बस डिसीजन बना रहे हो, आप बैठ के क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर रहे हो और ना ही कुछ लिख रहे हो। You are just making decision. और डिसीजन यूज करने के लिए दिमाग का जरूरत पड़ता है और दिमाग आपके हाथ से काफी गुना तेज है। आप चीज़ों को जितना तेज बोलते हो उससे काफ़ी ज़्यादा तेज में आप सोचते हो, तो लिखना ऑब्वियसली स्लो होता है, राइट। तो मैं क्वेश्चन आंसर अभी लिखने की बात नहीं कर रहा हूँ, I am just talking about decision making. आप डिसीजन ले लो कि कौन सा क्वेश्चन आप चूज करने वाले हो और कौन से क्वेश्चन से आप शुरू करोगे। इतना डिसाइड हो जाने के बाद अगला जो चीज रहेगा, the next point is very important and very crucial, that is calculation mistake. I am repeating once again, calculation mistake. काफी अच्छे से आप क्वेश्चन को सॉल्व करते हो, फॉर्मूला डालते हो, डिजाइन करते हो, डायग्राम करते हो, सब कुछ करते हो, बट जो चीज में आप गलत करते हो दैट इज फॉर्मूला डाल के कैलकुलेट करना, फाइनल वैल्यू तक पहुंचना। काफी बच्चे मैंने देखा है, मैं लाइव क्लास भी लेता हूँ जूम पे और यूट्यूब पे, मैं पूछता भी हूँ कहाँ गलती की हो, कैसे की हो, मुझे दिखाओ। तो वहां पे मैक्सिमम स्टूडेंट्स ये बताते हैं कि सर हमने कैलकुलेशन मिस्टेक कर दिया। जनाब अभी के टाइम पे क्या आप रिस्क ले सकते हो कैलकुलेशन मिस्टेक करने का, जहां पे आप लिमिटेड सिलेबस पे तैयारी कर रहे हो और उसमें भी ऊपर से आप कैलकुलेशन मिस्टेक कर लोगे। जो चीजें आपको पता है वो आपका स्ट्रांग पॉइंट है, आप वो क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हो जस्ट बिकॉज कि वो क्वेश्चन आपको आता है और वो आपका स्ट्रांग पॉइंट है, और उसमें भी अगर आप कैलकुलेशन मिस्टेक करके मार्क खा जाओगे तो फिर कहां से पास होगे जनाब। मैं आपको डरा नहीं रहा हूं, but I am telling you कि ये मिस्टेक से अगर आप बच जाओगे तो डेफिनेटली अच्छा मार्क्स सिक्योर करोगे।
मेजोरिटी ऑफ द स्टूडेंट्स का यही मिस्टेक होता है, सर मैं टू के जगह में ना थ्री लिख लिया हूँ, बस एक ही वैल्यू का तो डिफरेंस है, क्या फर्क पड़ता है? फर्क पड़ता है, पूरा आंसर जीरो हो जाएगा, मार्क आपको जीरो मिलेगा। स्टेप मार्किंग होता है, that is a good thing, but उसके अलावा भी मैं आपको बताना चाहूँगा कि स्टेप मार्किंग अगर कर रहे हो, आप फोकस कर रहे हो, उससे अच्छा है पूरे आंसर तक भी सही से पहुंच जाओ। जस्ट स्टेप्स का फॉलो करना है, एडिशन सब्सट्रैक्शन। माइनस करते टाइम आप ब्रैकेट को दे के माइनस किया करो ताकि साइन चेंज हो पाएगा। आई होप आप समझ पा रहे हो कि क्या चीज़ की मैं बात कर रहा हूँ। बहुत बड़ा मार्क किलर है, मार्क खा जाता है ये कैलकुलेशन मिस्टेक। तो कैलकुलेशन मिस्टेक पे करना है। अब नेक्स्ट पॉइंट की बात करता हूं, है ना। तो नेक्स्ट पॉइंट जानने से पहले मैं बताता हूं कितने लोगों का कैलकुलेशन मिस्टेक होता है। क्या आपका कैलकुलेशन मिस्टेक के वजह से मार्क घट जाता है? क्योंकि मैं जितना भी पॉइंट्स बता रहा हूं गाइस, सभी आप ही के इनपुट्स हैं, आप ही लोग बता रहे हो। मेरे पास एक्सेस है हजारों स्टूडेंट्स का, मैं हजारों स्टूडेंट से बात कर सकता हूं। शायद आप अकेले फील कर रहे होगे कि मैं अकेला कंपार्टमेंट स्टूडेंट हूं, मेरा कोई दूसरा कंपार्टमेंट दोस्त नहीं है। I am your compartment friend. मैं बिल्कुल कंपार्टमेंट के साथ भी हूँ, कंपार्टमेंट के बाद भी हूँ। एडमिशन वगैरह हम लोग सारा चीज़ बात करेंगे। आप ये भी बताना कमेंट में कि क्या आप एडमिशन रिलेटेड चाहते हो, बट मैं बताना चाहूँगा क्या कैलकुलेशन मिस्टेक के वजह से आपका मार्क्स जाता है। ये हमारा तीसरा क्वेश्चन है आज के वीडियो का। नेक्स्ट मैं बोलना चाहूँगा पेपर प्रेजेंटेशन। गाइस जितना भी आप लिख लो ना, आपको नॉवेल लिख लो, आप इतना बड़ा बड़ा सेंटेंस लिख लो, इंग्लिश वहाँ पे झाड़ के आ जाओ, आपको मार्क्स तब तक नहीं मिलेंगे जब प्रेजेंटेशन एक अच्छे तरीके से ना हुआ हो। अगर आप आधा चीज़ यहाँ लिखते हो और आधा चीज़ उसके ऊपर लिख लेते हो, एरो दे के इधर उधर करते हो, एक के ऊपर एक लिखते हो, कटिंग कर देते हो, बहुत बार पेपर को काटते हो, राइटिंग ओवर राइटिंग करते हो, ये सभी चीज़ों से आप प्लीज़ बच के रहना, Avoid करना ये चीज़ें। अगर आपका कहीं मिस्टेक हो गया है तो ठीक है, बट प्रैक्टिस करो कि मिस्टेक कम से कम हो, या फिर ज़्यादा गंदे तरीके से आप काटो मत। काफ़ी लोग एकदम ऐसे काटते हैं, पेपर पूरा ख़राब कर देते हैं और नज़र सबसे पहले वहाँ पे जाता है। आपको पेपर लिखना है from the invigilator's point of view guys. जो इन्विजिलेटर आपका पेपर चेक करेगा, आप खुद सोचो कि आप अगर इन्विजिलेटर होते और सब सही होता, एक जगह पे इतना डार्क कटिंग होता, तो क्या आपका नज़र नहीं जाता उस डार्क कटिंग पे? बिल्कुल जाता। तो मैं भी वही चीज़ बता रहा हूँ कि अगर आपका नज़र जा सकता है, जो इन्विजिलेटर इतने सालों से पेपर चेक करते आ रहा है, क्या उसका नज़र नहीं जाएगा उस कटिंग पे? I am telling you guys, ये भी आप रिलेट कर पा रहे होगे कि आप लोग भी कटिंग करते हो। कुछ लोग ये जितना भी मिस्टेक्स बता रहा हूँ, मे भी हो सकता है आप सारा मिस्टेक्स ना करते हो, बट कुछ मिस्टेक्स तो करते होंगे ना यहाँ पे।
तो वो मिस्टेक से बचो। कटिंग आपको बिल्कुल इतने गंदे तरीके से नहीं करना है, कटिंग करना है सिंपल एक लाइन, एक लाइन से ज़्यादा नहीं डालना है। मैक्सिमम बात करें तो दो लाइन ऐसे कट करना है, पूरा ऐसे कट करना है, लाइन कर करके कट करना है। ये सब चीज़ों से आपको बिल्कुल बचना है guys. Presentation is very important. तो प्रेजेंटेशन के लिए मैं ये चीज़ बताना चाहूँगा, जो सेक्शन आप शुरू कर रहे हो, सपोज आप सेक्शन डी से शुरू कर रहे हो, सेक्शन सी से शुरू कर रहे हो, वो सेक्शन पूरा होने तक वो सारे क्वेश्चन लिख लो। नहीं बन रहे थोड़ा सा स्पेस छोड़ दो ताकि बाद में आके आप लिख लो, थोड़ा ज़्यादा स्पेस छोड़ दो क्योंकि कम स्पेस छोड़ोगे तो फिर आपको ओवर राइटिंग करना पड़ेगा, लाइन खींच के पार्टीशन करके बगल में करना पड़ेगा। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले जो आप सेक्शन को शुरू कर रहे हो उसको पूरा खत्म करने तक लिखो। एक क्वेश्चन इस सेक्शन का लिखते हो, भाग जाते हो दूसरे सेक्शन में, वहां पे आधा सॉल्व कर लेते हो, वो आपको नहीं आता तो इन्विजिलेटर आपको देख के पता कर लेगा कि यार आपको नहीं आता है चीजें। और वो अगर उसके दिमाग में चढ़ गया कि बंदे को नहीं आता है, जहां पे आधा मार्क मिलना होगा ना वहां पे भी नहीं देगा। This is the major mistake guys. Paper में आप जितना भी प्रिपेयर कर लो, काफी सारे ऐसे स्मार्ट बच्चे होते हैं जो पढ़ाई नहीं करते हैं उतना ज्यादा, बट उनके प्रेजेंटेशन की वजह से मार्क ले लेते हैं। This is the technique. अगर आपको ज्यादा मार्क्स लेना है ना, थोड़ा स्मार्ट खेलना पड़ेगा, और स्मार्ट खेल है ये। क्या स्मार्ट खेल है? आपको प्रेजेंटेशन अच्छे तरीके से करना पड़ेगा। जितना ज़्यादा अच्छा प्रेजेंटेशन करोगे उतना ज़्यादा मार्क्स आपके फेवर में रहेगा। तो प्रेजेंटेशन का कुछ कुछ पॉइंट्स मैंने बता दिया कि कटिंग नहीं करना है। आप अगर हो सके तो एक क्वेश्चन के बाद दूसरे क्वेश्चन के बीच में एक लाइन खींच लो, थोड़ा सा दो बार ऐसे करके, ताकि एक डार्क लाइन बन जाएगा। कलर पेपर प्रेजेंटेशन वो सब की मैं बात नहीं कर रहा हूँ क्योंकि आपका ऑब्वियसली बहुत प्रेशर रहेगा एग्जाम हॉल में। जो टॉपर्स लोग होते हैं या फिर जिनके पास सफिशिएंट टाइम होता है वो लोग ऐसे कलर में लाइन खींचना, स्केल से डिज़ाइन करना, वो सब करते हैं। मैं आपको वो सब रेकमेंड नहीं कर रहा हूँ, मैं बस इतना रेकमेंड कर रहा हूँ कि आप जितना भी चीज़ लिख रहे हो ना, क्लियरली लिखो, एक के बाद एक लिखो, लाइन छोड़ छोड़ के लिखो, और जब फाइनल आंसर में आप पहुंच जाते हो उसको हो सके तो एक बॉक्स में रख लो आंसर, ताकि पता चले आप वो आंसर तक पहुंच गए। ओके, इसके बाद मैं आपको अगला टिप जो बताना चाहता हूं गाइस, जो भी रफ वर्क है ना उसको पेपर के पीछे कर लो, हेडिंग लिख के रफ वर्क, या फिर जो बोलते हैं बोनस टिप रहेगा, एडिशनल टिप रहेगा कि जिस पेज में आप कर रहे हो उसी के राइट साइड में लाइन खींच के आप रफ कर लो। उससे क्या बेनिफिट होगा ना, जब आप वैल्यू को कॉपी कर रहे होगे आप डायरेक्टली वहां से देख सकते हो। जब पीछे रफ करते हो, पीछे रफ से आप जब वैल्यू को, आपने कुछ वैल्यू को मल्टीप्लाई किया, वो आंसर को लाके आप फ्रंट पेज में लिखना चाहते हो, तो कॉपी करते टाइम काफी सारे स्टूडेंट्स गलती करते हैं। क्या आप भी ये गलती करते हो कॉपी करने का? मुझे बताना कि सर मैं भी आंसर कॉपी करने में मिस्टेक करता हूँ। आप किसी और का कॉपी नहीं कर रहे हो, आप ही का कैलकुलेशन है जो आप पीछे रफ वर्क से मेन वर्क में आप कॉपी करते हो। उस टाइम पे आप सिक्स की जगह सेवन लिख लेते हो, सिक्स की जगह नाइन लिख लेते हो। तो ऐसे अगर आपका भी गलती होता है मुझे बताना, और ये गलती से बचना कैसे है।
बचने कैसा है उसका सॉल्यूशन ये है कि सेम पेज में आप राइट साइड एक लाइन खींच लो, रफ वर्क लिख लो, कोई माइंड नहीं करेगा। मैं खुद बोर्ड के एग्जाम में लिख के आया हूँ ऐसे ही साइड में, क्योंकि मेरे भी मिस्टेक होते थे, मैं पीछे से कॉपी करते टाइम नंबर भूल जाता था। पांच डिजिट का नंबर होगा three four four one six, okay three four four क्या था, टू सिक्स था शायद, हाँ टू सिक्स। तो आपका वैल्यू चेंज हो गया, वैल्यू चेंज हो गया तो आप पूरा आंसर गलत आ जाएगा। तो गाइस ये मिस्टेक से बचना है, आपको बता रहा हूँ। पीछे आपको रफ वर्क नहीं करना है, कर सकते हो अगर आप नंबर याद रख सकते हो, बट सेफ जोन आपके लिए रहेगा कि आप उसी पेज में लाइन खींच के बगल में रफ वर्क कर लिया करो। जितने भी मैंने मिस्टेक्स बताया ये सारे मिस्टेक्स को आप नोट करो और कोशिश करो कि आप ये मिस्टेक से बचो। अब सरप्राइज की बात कर लेते हैं थोड़ा सा। गाइस सरप्राइज ये है कि जितना मैंने आपको क्वेश्चन पूछा है, जो भी मैंने आपको शुरू से लेकर अभी तक पूछा है, जो लोग अच्छे से सुने होंगे या फिर नोट करते जा रहे होंगे, क्या आप भी ये फेस करते हो, क्या आपके साथ भी ऐसा हुआ है, क्या आप ऐसे कैसे करते हो, जो भी मैंने इस तरीके के क्वेश्चन पूछे हैं वो टॉपिक और उसका येस और नो आप अगर कमेंट सेक्शन में लिख लेते हो और आपके मिस्टेक्स ज़्यादा रिलेटेबल होते हैं, ज़्यादा लाइक्स आते हैं, मैं आपसे वन ऑन वन बात करूंगा। मैं वो कमेंट को लाइक करूंगा, उसमें रिप्लाई करूंगा और मैं आपसे चैट करूंगा, आपसे ईमेल रिसीव करके या फिर इंस्टाग्राम पे कुछ भी तरीके से कनेक्ट करके, व्हाट्सएप भी है हमारा, वहां पे कनेक्ट करके मैं वन ऑन वन एक या दो स्टूडेंट से मैं वन ऑन वन बात करूंगा। वो हो सकता है वीडियो कॉल या ऑडियो कॉल, ऐसे करके मैं बात करूंगा। वीडियो अभी तक खत्म नहीं हुआ, ये जस्ट सरप्राइज का पोर्शन था कि जिसके कमेंट में सबसे ज्यादा लाइक आएंगे। मैं दो दिन वेट करूंगा, कंपार्टमेंट के लिए चार दिन है तो मैं दो दिन वेट करूंगा। दो दिन के बाद जिसके कमेंट में सभी ने मतलब अच्छे से लिखे होंगे ना कि सर मैंने, मेरा भी कैलकुलेशन मिस्टेक होता है, यस ऐसा टाइप का, या फिर मैं आंसर पीछे से कॉपी करने से मेरा वहाँ पे वो गलती होता है, मैं शुरू के पंद्रह मिनट को यूटिलाइज नहीं करता हूँ, मैं ऑप्शन चूज नहीं करता हूँ शुरू के पंद्रह मिनट में, पंद्रह मिनट मेरे वेस्ट हो जाते हैं। ऐसे सभी के आंसर होने चाहिए, वन टू थ्री फोर, उतने सारे कमेंट नहीं, एक ही कमेंट में आप सारे चीज़ों को लिखोगे, उसमें ज़्यादा एंगेजमेंट आएगा। I am going to feature that comment and also I am going to have one on one video call with you. एक या दो, अगर ज़्यादा ऐसे रिस्पॉन्स आता है, अच्छा लगता है मुझे, तो मैं पांच स्टूडेंट्स तक भी वीडियो कॉल कर सकता हूँ। सो ये था सरप्राइज। अभी आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट मिस्टेक, या फिर बोल सकते हो आखिरी मिस्टेक, माइंड का कंट्रोल, माइंड का बैलेंस, क्योंकि सारा खेल माइंड का है। आप अगर सोचोगे कि मुझे बहुत सारा चीज़ करना है, एग्जाम हॉल में शुरू के पंद्रह मिनट में इतना चीज़ करना है, मुझे पेपर रिप्रेजेंटेशन में ये चीज़ देखना है, इनविजिलेटर को भी देखना है और आजू बाजू भी देखना है, सब करना है, और मैं पकड़ा गया तो अगर मैं चीटिंग करने का सोचा कुछ भी हुआ तो, ऐसे अगर प्रेशर में आ जाओगे गाइस, पक्का है कि आपका वापस फेल हो जाओगे।
है ना। तो मैं बताना चाहता हूं कि ये सब चीज़ से बचने के लिए अभी जितना भी टाइम है ना गाइस, ये बिफोर एग्जाम प्रिपरेशन है, अभी जितना भी टाइम बचा हुआ है आपके पास, ये टाइम को आप यूटिलाइज करके अपने माइंड को शांत करने के लिए मेडिटेशन करो। मेडिटेशन डजेंट मीन आप आंख बंद करके ऐसे मुद्रा में बैठ जाओगे, नो। मेडिटेशन मीन्स कि आप अपने थॉट्स को देखो, क्या आपके दिमाग में चल रहे हैं, what is your preparation level. जो प्रिपरेशन लेवल में हो, क्या आपको डर लग रहा है, अगर डर लग रहा है तो उसका सॉल्यूशन क्या है। ज़्यादा से ज़्यादा आप रिवीजन करोगे, ज़्यादा प्रिपेयर करोगे खुद को, फॉर्मूला खुद से पूछोगे, खुद के लिए आप टेस्ट लोगे, तब जाके आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। कॉन्फिडेंस बढ़ेगा तो मेंटल स्टेबिलिटी ऑटोमेटिक आ जाएगा। गाइस 4 से 5 दिन बचे हुए, इतने दिनों में आपको ये टेक्निक फॉलो करना है। जो यहां तक वीडियो देख रहा होगा ना, पक्का मैं उससे बात कर रहा हूँ कुछ दिनों में, मुझे पता है, क्योंकि ये 16 मिनट का वीडियो ऑलमोस्ट बन चुका है। इन 16 मिनट में मैंने काफी सारे मिस्टेक्स बताए। मिस्टेक्स आप रोक लोगे तो 16 मार्क या आप आराम से पास हो सकते हो। समझ पा रहे हो? जो भी मार्क्स आपको चाहिए ना, आराम से मार्क ला सकते हो ये मिस्टेक्स को कंट्रोल करके। आप चाहते हो मैं ऐसे वीडियोस और बनाऊं तो बिल्कुल आप मुझे कमेंट में बताना, वो अलग-अलग कमेंट में आप बता सकते हो, बट मेन जो कॉन्टेस्ट है वो तो दूसरों को समझ नहीं आएगा। जो लास्ट तक वीडियो नहीं देखा, यहाँ तक सरप्राइज तक वीडियो नहीं दिखा, दूसरे लोग सोच रहे हैं ये क्या कमेंट कर रहे हैं, इतना चीज़ कौन लिख रहा है, क्यों लिख रहा है, बट उससे क्या बेनिफिट होगा मैं आपसे वीडियो कॉल में बात करूंगा। ओके गाइज, तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। I wish all the very best to each and every one of you जो कंपार्टमेंट की तैयारी कर रहे हो। मैं रोज मिलता हूं आजकल आप सभी से। खुश रहा करो यार, टेंशन फ्री रहने का तरीका यह है कि प्रिपरेशन बढ़ाओ, ज़्यादा घंटे बढ़ाओ। और कमेंट में ये भी बता सकते हो कि कितने घंटे आप पढ़ रहे हो। जितने इतने सारे मैंने सवाल पूछ लिए, that is the way of interaction. जितने सवाल मैंने पूछे आप उसके जवाब को कमेंट सेक्शन में प्यार से डेकोरेट करके आप बताना, ताकि मैं आप सभी के लिए कुछ पर्सनल सजेशन हो तो मैं आपसे बात कर सकूं। Okay, so bye bye everyone, take care and all the very best.